जय हिंद। इस वीडियो में r power यानी कि Reliance power कंपनी के बारे में बात होगी। आज जिस कंपनी ने अपने क्वार्टर थ्री के नंबर जारी किए हैं, अर्थात कंपनी के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आए हैं, तो इस वीडियो में उसी रिजल्ट के ऊपर बात होगी। तो चलिए बिना देरी के डायरेक्ट मुद्दे पर आते हैं और काम की बात शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, कंपनी का शेयर प्राइस है सोलह रुपये दो पैसा के आसपास, जो आज के दिन का शेयर प्राइस है। और इसमें देखेंगे तो लगातार तीसरे दिन आज इसमें गिरावट जारी है और हाई लगा चुका है उन्नीस रुपये दो पैसे का। अपने हाई से देखेंगे तो यह करीब करीब बीस परसेंट तक टूट चुका है। लेकिन घबराने की बात नहीं है, आज कंपनी के नतीजे आए हैं तो अब उम्मीद है कि नतीजों के बाद इसके शेयर प्राइस में इजाफा होगा। आइए बात करते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग की बात करें तो यह आज यानी कि 10 फरवरी को हुआ है और इसी मीटिंग में कंपनी ने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट जारी किए हैं। चलिए अब हम लोग डायरेक्ट क्वार्टर थ्री के नतीजों पर आते हैं, उस पर बात करते हैं। देखिए, क्वार्टर थ्री के नतीजों को दर्शाने के लिए मैंने एक ग्राफ बनाया हुआ है। इस कॉलम में क्वार्टर थ्री के नतीजे दर्शाए गए हैं और ये जो कॉलम है पिछले क्वार्टर यानी कि क्वार्टर टू के नतीजों के लिए बनाया गया है। यह कॉलम पिछले साल के क्वार्टर थ्री के जो नतीजे आए थे उसके लिए बनाया गया है। आप देखेंगे क्वार्टर थ्री में Reliance power का रेवेन्यू एक लाख पचासी हज़ार आठ सौ तिरानवे करोड़ रुपए का हुआ है, जो कि क्वार्टर टू में एक लाख अट्ठासी हज़ार आठ सौ बासठ करोड़ रुपए का हुआ था। और अगर साल भर पहले की बात करें तो दो लाख छः सौ छियासठ करोड़ रुपए का हुआ था। इसका मतलब आप यहाँ देख रहे हैं सालाना स्तर पर भी और क्वार्टरली स्तर पर भी Reliance power के रेवेन्यू में गिरावट आया है, थोड़ी सी कमी आई है। बात करें खर्चे की तो आप देखेंगे क्वार्टर थ्री में Reliance power ने एक लाख इक्यासी हज़ार छः सौ अठहत्तर करोड़ रुपए खर्च किए हैं अपने बिजनेस में, बिजनेस के एक्सपेंडिचर पर। और क्वार्टर टू में एक लाख नवासी हज़ार पाँच सौ बारह करोड़ रुपए खर्च किए थे तथा साल भर पहले की बात करें तो एक लाख बानवे हज़ार पाँच सौ नौ करोड़ रुपए कंपनी ने खर्च किए थे। तो जिस हिसाब से आप देख रहे हैं कि रेवेन्यू में गिरावट आया है, उसी तरह कंपनी के खर्चे में भी गिरावट आया है। तो जाहिर सी बात है जब कंपनी कमाएगी नहीं तो खर्चे कहाँ से करेगी, इसलिए खर्चे में भी कमी आया है। अब बात करें पी ए टी अर्थात प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, जो टैक्स वैक्स देने के बाद कंपनियों के पास बचता है, जिसको शुद्ध मुनाफा कहते हैं। तो यह मुनाफा नहीं हुआ है, इस बार लॉस हुआ है और पिछले क्वार्टर में भी कंपनी को लॉस ही हुआ था। लेकिन अच्छी बात यह है कि इस बार लॉस पिछले क्वार्टर के मुकाबले थोड़ा कम हुआ है। एक हज़ार तीन सौ तिरानवे करोड़ का लॉस हुआ है कंपनी को, जो कि पिछले क्वार्टर में चार हज़ार नौ सौ पाँच करोड़ का था। और साल भर पहले देखेंगे तो साल भर पहले यानी कि पिछले साल के जो क्वार्टर थ्री के नतीजे आए थे उसमें कंपनी को मुनाफा हुआ था पाँच हज़ार दो सौ उनतीस करोड़ को, उसमें लॉस नहीं हुआ था। यानी कि सालाना स्तर पर देखें तो थोड़ा लॉस तो हुआ है, लेकिन क्वार्टरली स्तर पर कंपनी ने अपने लॉस कम किए हैं, ये एक प्लस पॉइंट है। अर्निंग पर शेयर की बात करें, जिसको शॉर्टकट में ईपीएस कहते हैं, यह एक शेयर पर साल भर में कितना रुपया बढ़ा उसको बतलाता है। तो आप देखेंगे क्वार्टर थ्री में Reliance power का अर्निंग पर शेयर zero point zero four six रुपया है और सॉरी पैसा है, और क्वार्टर टू में यह zero point one nine seven पैसा तथा पिछले साल की बात करें तो zero point one eight seven पैसा है। यानी कि सालाना स्तर पर भी गिरा, गिरावट आया है और क्वार्टरली स्तर पर भी आप देखेंगे तो अर्निंग पर शेयर में गिरावट आया है। तो अगर ओवरऑल बात करें तो नतीजे बेहद अच्छे नहीं आए हैं, लेकिन कंपनी ने अपने लॉसेस को जरूर कम किए हैं, यह एक प्लस पॉइंट है। तो उम्मीद है इस कंपनी का शेयर प्राइस इस नतीजों के बाद कहीं ऊपर जा सकता है। वैसे भी पेनी सेक्टर की जितने भी पावर सेक्टर की कंपनियां हैं उसमें यह कंपनी सबसे ताकतवर सबसे दमदार है। मेरा पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू यह कहता है कि फ्यूचर में कंपनी काफ़ी ग्रो करेगी, फ्यूचर में यह इसका डिमांड हमेशा रहने वाला है। बाकी आप क्या करने वाले टोटली आप पर डिपेंड करता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।